दोस्तों, एक लड़की पति से बहुत दुखी हो जाती है। पति उसके ही सामने और लड़कियों को लाता है। लाने के बाद उसके साथ रंगरेलियाँ मनाता है, उसके सामने ही दिखा के, लेकिन वो मना करती है कि आप ऐसा मत करो, क्योंकि अगर आप करोगे तो घर बर्बाद हो जाएगा, परिवार बर्बाद हो जाएगा, ऐसा मत करो। लेकिन वो नहीं मानता है। उसका पति जो होता है वो कहता है, तुम्हें जो मर्जी हो वो कर लो, मैं ऐसा ही करूँगा। दोस्तों, जब पत्नी ने भी ठान लिया अगर ये ऐसा करेगा तो मैं भी नहीं मान सकती, क्योंकि वो लड़का था अमीर बाप का लड़का था। वो लड़कियाँ उसकी दौलत हड़पने के लिए उस पर डोरे डालती थी और उसके पास आया करती थी। लेकिन लड़की भी बहुत करोड़पति बाप की बेटी होती है, लेकिन वो इज्जत के घराने की थी दोस्तों। उसके बाद में होता यह है कि वो लड़की अपनी गाड़ी निकालती है। गाड़ी निकालने के बाद और जा रही थी शाम के समय में, तो क्या देखती है कि रास्ता पर जहाँ आग जल रही थी वहाँ दो तीन भिखारी बैठे हुए थे। लेकिन उनसे उन्होंने कहा कि मेरा एक काम कर सकते हो तो, और भिखारी कहते हैं कि ठीक है। एक ने एक हज़ार डॉलर मांगे, दूसरे ने एक हज़ार मांगे, लेकिन जो भिखारी तीसरा मौन बैठा था, तो वो लड़की कहती आप आप भी तो बोलो आपको क्या चाहिए। बोले वो मुझे तीन हज़ार डॉलर चाहिए अगर मुझे पसंद करती हो तो। लड़की कहती है हाँ मैं तीन हज़ार डॉलर तुम्हें दे दूँगी। तीन हज़ार डॉलर जब वो देती है निकाल करके, तो वो कहता है कि हमारे दो भाई भिखारी खड़े हैं, इन्हें दे दो, हमें पैसे की आवश्यकता नहीं है। तो लड़की का खुददार बढ़ता है कि आखिर भीख माँगता है इन लोगों को, उन लोगों को पैसे देकर उन्हें टाल देता है। लेकिन लड़की जो होती है कुछ समझ नहीं पाती कि आखिर ये लड़का है कौन, क्या है। उस लड़का को अपनी गाड़ी में बैठाती है और अपने रूम पर ले जाती है। रूम पर ले जा करके और वो कहता है कि बताइए हमें यहाँ पर किस लिए बुलाया गया। तो वो लड़की जो होती है रश्मि कहती है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ, क्या मेरे साथ आप शादी कर सकते हैं? तो भिखारी हंसता है और कहता है कि इस चीज़ के लिए कौन मना कर सकता है, पहले तुम मुझे देखो, मुझे पसंद करते हो या नहीं करते हो। बोले मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, अगर तुम्हारा कोई और रोल हो तो बताइए। बोले मैं तुमसे शादी करूँगी। तो उसे नए कपड़े ला करके देती है, उसे ले जाती है मॉल में और कपड़े अच्छे से अच्छे बेस्ट दो तीन जोड़ी कपड़े लेती है। उसके बाद में उसकी दाढ़ी मूछ मुड़वाती है, उसे बहुत सुंदर एकदम कपड़े पहनाती है। कपड़े पहनाने के बाद एक होटल में लेकर के जाती है। उसकी एक सहेली और साथ होती है और कहती है यार तुमने लड़का बहुत अच्छा चुना है। जब उसके दाढ़ी मूछ निकल जाती है और बहुत अच्छे वस्त्र पहन लेता है तो एकदम स्मार्ट लगने लगता है। जैसे ही होटल के उस रूम में जाते हैं जहाँ पर बड़े-बड़े लोग फाइव स्टार में जो कंपनियों के मालिक होते थे वहाँ डिनर करने आया करते थे, तो वो भी दोनों ही पहुँचते हैं। जब पहुँचते हैं, जैसे ही उस होटल के अंदर प्रवेश करते हैं, वैसे ही होटल का मालिक आता है और वो जो लड़का होता है सुधीर, उसे देख करके उससे हाथ मिलाता है, आप आप यहाँ कैसे?
आप कह करके बात करता है, सर आप। तभी वो लड़की उसकी तरफ़ देखती है, ये तो ये भिखारी था और ये इसका मालिक सर कह रहा है। बोले ठीक है, आप नहीं जानती, ये बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, बहुत बड़े पैसे वाले हैं। दोस्तों, जो लड़की होती है वो बहुत उसे चाहने लगती है और बहुत अच्छा उसका मेल मिलाप और एक टेबल लगी हुई होती है, वहाँ चाय आती है, चाय के लिए आर्डर होता है और चाय पीते हैं। तब तक क्या देखते हैं, जो लड़की उसके पति के साथ आया करती थी, उसके पति के साथ आया करती थी, वो उसका पति जिस कंपनी में काम करता था उसके बॉस के साथ हाथ में हाथ डाल करके वो भी आ रही डिनर के लिए। वो दूसरी तरफ़ बैठी थी, तब तक उसका पति घूमता हुआ आता है तो क्या देखता है कि उसकी पत्नी वो एक दूसरा लड़का बैठा हुआ है उसके साथ खाना खा रही है। और जैसे ही अपनी पत्नी को वो देखता है तो उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है और अपनी पत्नी की तरफ़ बढ़ता है तो उसकी पत्नी कहती है कि तुम्हें अगर लड़कियाँ मिल सकती हैं तो हमें भी लड़का मिल सकता है, ये हमारे होने वाले हस्बैंड है। अब उसके पैरों तले जमीन खिसकती है और वो खिलखिलाने लगता है। बोले ठीक है, अच्छा हुआ जो बलाय कटी, तुम ठीक है, इसी लायक हो। तब तक वही उसका पति, उसका जो बॉस होता है कंपनी का, उसी के साथ उससे जो लड़की प्यार करती थी हाथ में हाथ डाले हुए चली आ रही है और एक दूसरे को गले लगते हैं। और जैसे ही वो लड़की उसकी पत्नी इशारा करती है कि यही तुम्हारी गर्लफ्रेंड है, देखिए यही है तुम्हारी गर्लफ्रेंड, देखो क्या कर रही है। जैसे ही वो आगे बढ़ता है और जैसे अपने बॉस को देखता है, बॉस कहता है सॉरी, ये तो मेरे साथ चली आई थी। लेकिन वो कहता है कि मैंने तुम्हें दिल जान से चाहा और तुम्हारी इतनी गिरी हुई हरकत, ये तुमने क्या किया, तुम इसी को पसंद करती हो, ये क्या है? तो उसकी पत्नी कहती है कि ठीक हो रहा है, तुम इसी लायक हो, क्या होना है क्या नहीं होना है। लेकिन वो उसका बॉस था, जो लड़की उसके साथ बैठी हुई थी, भिखारी से आकर हाथ मिलाता है और कहता है सर आप यहाँ क्या कर रहे हो? बोले कुछ नहीं, जो हो रहा है उसे हम देख रहे हैं। लेकिन वो लड़की होती है रश्मि, और उस लड़का के साथ जो फैक्ट्री का मालिक एक भिखारी होता है उसी के साथ अपने घर ले जाती है। अपने घर ले जाने के बाद अब यहाँ तक होता है कि उसका पति उसके पीछे पीछे भागने लगता है। जो वो लड़की थी वो भी साथ छोड़ के भाग जाती है। दोस्तों, जो रोजाना आया करती थी उस बड़े से कंपनी के मालिक को अपने घर ले जाती है। ले जाने के बाद और उसे खाना पीना खिलाती है और बढ़िया तरीका से उसकी व्यवस्था करती है। उसका पति पहुँचता है और कहता है सर मुझे माफ़ कर दो, ये मेरी पत्नी है। लेकिन वो कहता है कि मैं नहीं पसंद करता, लेकिन तुम्हारी पत्नी मुझे पसंद करती है, तुम अन्य लड़कियों को पसंद करते हो। अब तो वो लड़का जो होता है गिड़गिड़ाने लगता है।
पैर पकड़ लेता है और कहता है, सर, मुझे माफ़ कर दो, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई। लेकिन उसकी पत्नी कहती है कि भूल आज हुई है, आज नहीं, मैं तुम्हारे पैर पकड़, पकड़ती रही, पैर पड़ती रही, तुम्हें बार बार समझाती रही, लेकिन आप बिल्कुल नहीं माने। लेकिन दोस्तों, कहते हैं कि आदत वाला आदत नहीं भूलता है। इसी बात पर वो जाता है, जाने के बाद एक दूसरी लड़की को फिर घर में लेकर आ जाता है। दूसरी लड़की को घर में लेकर के आता है दोस्तों, आने के बाद जो लड़की पैसे खाने वाली होती है, पैसे खाने के बाद और वो रफू चक्कर हो जाती है, पत्नी तो पत्नी ही आखिर ठहरी। लेकिन वो उस भिखारी को लेकर के आई, भिखारी कोई और नहीं था, बहुत बड़ा करोड़पति होता है, बहुत बड़े पैसे वाला होता है। अंत में वही उसे समझाता है और कहता है, रश्मि, आखिर उसकी समझ में आ गया होगा तो ठीक है, हम ये नहीं चाहते कि किसी का घर बिगड़े, किसी के घर में दराज हो, किसी का घर बर्बाद हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। दोस्तों, उसके बाद जब उसे कोई चारा नहीं मिलता है तो उसी करोड़पति के पैर पकड़ लेता है और कहता है कि सर मुझे माफ़ कर दो, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई जो हमने अपनी पत्नी को पहचानने में देर की और पत्नी हमारी नेक थी लेकिन मैंने समझा नहीं, मुझे क्षमा कर दो, मेरी पत्नी से कह दो मुझे इस प्रकार इग्नोर ना करे। तो वो पत्नी को बुलाता है, बुलाने के बाद और उससे कहता है कि तुम जो भी काम करोगे ये सारा काम इसे पूछ करके करोगे, और ये कोई साधारण बेटी नहीं है, ये बहुत बड़े पैसे वाले की बेटी है, तुम्हारा सम्मान रखती है, तुम्हारी इज्जत करती है, इसलिए तुम ऐसा करते हो। दोस्तों, दोनों में रफा दफा करके वो चला जाता है। लेकिन कहते हैं कि समय फिर बदलाव लेता है। वही लड़का जो होता है, ड्यूटी का जो समय था छोड़ करके लड़कियों के साथ फिर रेस्टोरेंट में आने लगता है। लड़कियों के साथ रेस्टोरेंट में आने लगता है और यहाँ तक होता है कि पत्नी को जब पता चल जाता है फिर से, तो उससे मना करती है, लेकिन वो नहीं मानता, नहीं मानता। उसके बाद में दोस्तों उसकी पत्नी जो होती है सारा काम संभालती है और पति से डिवोर्स ले लेती है, उसके एक बेटा हो जाता है। पति से डिवोर्स देने के बाद और उसे अपने घर से बाहर कर देती है और कहती है तुम ऐसे ही रहो, तुम्हारा क्या है, बेटा मेरा है। जो उसके लड़की के ससुर होते हैं, चल अचल संपत्ति जो भी होती है अपनी बहू और अपने पोते के नाम कर देते हैं, क्योंकि लड़का जब नहीं मानता है तो अंतिम स्टेज यही चुना जाता है। दोस्तों, अब वो दर बदर ठोकरें खाता है। जो लड़कियां होती हैं आती हैं छोड़ के चली जाती हैं, जो पैसा पैदा करता है वो सब बर्बाद कर देता है। यहाँ तक होता है कि इतना बड़ा शराब का आदी हो जाता है, इतना शराब का आदी हो जाता है कि बहुत शराब पीता है। शराब पीने के बाद यहाँ तक होता है कि दोस्तों एक दिन रोड क्रॉस कर रहा होता है तो उसका एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट हो जाता है, उसका एक पैर टूट जाता है और एक बाँह टूट जाती है। हॉस्पिटल में एडमिट होता है, घर पर सूचना आती है तो उसकी पत्नी को फिर दया आ जाती है। पत्नी को दया आती है, गाड़ी निकालती है और अपने ड्राइवर के साथ हॉस्पिटल में पहुंचती है। हाल खबर लेती है, आखिर पति है ये पागल हो चुका है तो क्या हुआ।
शराब पीता है, उसे समझाया, डॉक्टर से कहा इसका इलाज ठीक से किया जाए। इलाज जब करवाया गया, स्वस्थ हो जाता है तो अपने पत्नी के पैर पकड़ लेता है, गिड़गिड़ाने लगता है, कहता है कि मैं तुम्हारे घर पर एक कुत्ते की तरह घर की रखवाली करता रहूँगा, गार्ड की तरह घर के द्वार पर बैठा रहूँगा, क्योंकि मेरे पास आगे वक्त नहीं है, मेरे पास कोई समय नहीं है, आप मुझे अपना लो, बस इतना कर लो। तो पत्नी उसे गाड़ी में लेके घर आती है। घर आने के बाद और उसे ठीक से समझाती है, आप तलाक तो ले लिया है, तुम्हारा कोई हक नहीं है, जो भी है खेती बाड़ी सब पिता ने जो भी कंपनी थी, चल अचल संपत्ति थी, अपने पोते के नाम कर दिया है, उसमें बारिश मैं हूँ, आपको खाना है तो जैसे हम बताएं वैसे चलिए। अब पत्नी की हर बात को सूझबूझ करके चलता है, पत्नी की हर बात मानता है। वो कहते हैं कि पछताए होता क्या है जब चिड़ियों ने चुंखेत लिया। दोस्तों, अंत में पछताने से कुछ होता नहीं है, क्योंकि बिगड़े बाप की औलाद, बिगड़ी संतान ये कभी काम नहीं देते। कुंद हथियार कमीने की यारी ये कभी काम नहीं आती है। अगर आप किसी से हौसला रखते हो हमारा काम कर देगा, लेकिन उसमें अपना बलबूता होना चाहिए, तब तुम्हारा काम हो पाएगा। किसी पर विश्वास नहीं करना चाहिए, चाहे पत्नी हो, चाहे बेटा हो, चाहे पति हो, किसी का विश्वास नहीं है आजकल। ये क्या कर बैठे हैं क्या नहीं, कोई किसी का संसार में दोस्तों नहीं है, सब एक दूसरे के पीछे लगे हुए हैं। दोस्तों, कहानी हमारी कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताइए। क्या उसकी पत्नी ने निर्णय सही लिया जो पति को घर पर बुला लिया और फिर प्यार से रहने लगते हैं। इस कहानी को सुनाकर किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, केवल आप लोगों को जागरूक और सचेत करने का मेरा उद्देश्य है, ताकि घर परिवार ना बिगड़ने पाएँ, बेटा बेटी न बिगड़ने पाएँ, घर ठीक रहे, सुरक्षित रहें। क्योंकि आजकल ज़्यादातर यही काम हो रहे हैं। अपने बच्चों को देखो, अपनी बेटियों को देखो, अपने घर को देखो और अपने उसूलों से चलिए। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।